आलो फोडी इस वेल्कम को किस किचन आज में आपके लिए लेकराई हूं इंस्टेंट हल्दी का आचार तो चलिए पटापट से हल्दी आचार बनाना शुरू करते हैं इंस्टेंट आचार बनाने के लिए मैंने आँ हल्दी का आचार बनाने यह फ्रेश हल्दी है दोकर मैंने इसे सुखाने आता अब आप देख पारें बिल्कुल पाणी नहीं है सुख गया है सारा पाणी पहले हमें चिन का निकाल लेना है इसका सारी हल्दी का इस तरह से हम चिन का निकाल लेंगे हल्दी हमारे शरीर के लिए बहुत ही पाइदेकार रखें इसलिए आप इस विंटर में जरूर इसे अपने डायेट में शामिल कीजिएं सारी हल्दी में रेडी कर लिए हल्दी का इसके खटन लिया है इस तरह से कट कर लेंगे इस तरह से कर लेंगे इसके या फिर आप इससे इस तरह से गोल भी कर सकते हैं कर देंगे इसके साथ हम लमन जूस डालेंगे मैंने चार लमन को कट करके यहां जूस निकाल लिया है इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे सर्दियों के मोसम में हल्दी बहुती फ्रेश मिलती है मार्केट में अब जरूर इस तरह से अचार बनाए और इसका पाइदा जरूर लें यह मैंने 5 टीबल स्पून ओइल को गरम कर लिया है हलका सा थंडा हो चुका है इसमें डालेंगे हिंग चुटकी बर साथ में हम डालेंगे मस्टर सीट्स पोटेबल स्पूल स्प्लिट मस्टर दाल मैंने इसमें डाल दी है इसके साथ हम लेंगे पैनेग्रिक सीट्स यह भी स्प्लिट दाल है इसे भी मिक्स कर लेंगे इसे हम मिक्स कर देंगे हल्री में अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने इसमें डाल देंगे स्वाधन सा नमक एक दिन के लिए इसे हमें रखना है इसी बावल में डखकर रख देंगे दिखिए एक दिन हो चुका है हमारा आचार बिल्कुल रेडी है मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और इसे एक एयर टाइट ग्लास जार में भरके इसे स्टोर कर लेंगे ले लिया है देखिए आचार मैंने यहां एयर टाइट जार में भर लिया है इसी तरह आप भी बनाए और इससे स्टोर कीजिए और एंचाई कीजिए बहुती हेल्दी और टेस्टी हमारा फ्रेश हेल्दी का आचार आज की रेज़िए आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट कर करके बताइए मुझे तो आप भी बनाए इस तरह से टेस्टी और हल्दी इंस्टेंट हल्दी का आचार इसे आप स्टोर कर सकते हैं लंबे समय तक तो इन सर्दियों में बहुत ही फ्रेश हल्दी मिलती हैं आप जरूर इसका प्रयोग करें आज की रेस्पी पसंद आई हो तो जरूर इसे लाइक शेर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ अगर चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजे तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेस्प लेकर आऊंगी मैं आपके लिए तब तक के लिए टेक केर बागाई